तो दिस इस दी आंसर ऑफ दी क्वेस्टिन जो मैंने आप से कल पूछा था के दो मैक्सिमम नंबर्स के बीच में हमको मैक्सिमम फाइंड आउट करना है अलफराज अगर हम एलसे फ्लाडर यूज करते हैं आपन वहां भी चलेंगे अलफराज टोन वरी दीरी दीरे आगे बढ़ रहे हैं ठीके नवीन अपने अगर कोड को थोड़ा मोडिफाई किया है अच्छी बात है अगर बी नम्टू या बी को शो कर रहा है बट हमारा एम अभी यह है कि हम क्वेशन का अंसर करें धीरे धीरे हम इसको और रिफाइन करेंगे और बहतर बनाएंगे वी हाव तो मूव अट पेस के सब को समझ में है अचली अभी सी कोशन गो अपन आगे एक्स्टेंड करते हैं आई वागन तो फाइंड आउट मैं इसको रिमॉव कर देता हूं और फाइंड आउट लारजेस्ट अमंग थ्री नम्मब लारजेस्ट अमंग थ्री नम्मस तो कैसे हो अब तीन नमबर के बीच में लारजेस्त है तो देखो, अब एक चीज़ आती है, if else के बारे में बताता हूँ, if condition is true, then, अब देखो इस चीज़ को जो मैं लेकर रहा हूँ, then, this part is, एक keyword है न, तुमारा, executed, else, this part is, execute, यह ऐसे होता है, दिक्कत यह है कि condition true है या false है, उसके according, कोई part execute हो रहा है, पर यह तो दो ही रास्ते हैं, या तो यह, या फिर यह, अगर मेरे पास दो से ज़्यादा रास्ते होए तो, जैसे की, अभी मैंने question आप से पूछा कि find out the largest among three numbers, तो अब तो मेरे पास तीन रास्ते होगए, कि A बड़ा होगा, या तो B बड़ा होगा, या फिर C बड़ा होगा, है न, तीनों मैंसे कोई भी एक बड़ा हो सकता है, तो तीन रास्ते होगए, ऐसे case में मैं क्या करूँ, मैं ऐसे case में if statements को repeat कर सकता हूँ ठीक है जैसे कि अभी अलफराज ने chat में बताया else if ladder use कर सकता हूँ दूसरा option ये है पहला option है else if ladder मैं बताऊंगा क्या होता है दूसरा है nesting अभी अपन programming concept पे focus नहीं करेंगे push नहीं करेंगे अपना काम है algorithm बनाना और इस तरह से कि सब को समझ में आए अभी मैं सबसे easiest method यूज करूँ ठीक है तो चलिए question पे चलते है step one start step two मुझे दो numbers input लेने sorry three numbers input a, b, c किसी भी step में किसी भी student को problem आए मुझसे पूछ लेना step three अब यहां से थोड़ा अपन को सोचना पड़ेगा यह कहता है कि तीन number में से बड़ा कौन सा find out करना है तो कैसे पता चलेगा आप कैसे कह सकते हो कि एक particular number बाकी दोनों number से बड़ा है जैसे अगर मैं आपको number बता हूँ एक minute मैं आपको number बताता हूँ four, nine और six तीन number से कैसे पता चला कि nine बड़ा है क्या किया आपने अपने दिमाग में ऐसा मुझे बताओ ज़रा बिल्कुल नवप्रीप सही कहा आपने और remaining students क्या कहते है counting counting कैसे अक्षर अंगूली पर किना आपने अच्छा इसको बड़ा कर देता हूँ यार फिर 44 29 66 अब अंगूली पर किना ज़रा counting करना रथम सही कह रहे हैं अंकिता भी सही कह रही है अयूशी भी सही कह रही है दुश्यन ने कहा है analyze बिल्कुल सही है बट हाओ the word is comparison आप क्या करते हो आप देखते हो कि क्या ये number ये जो 44 है ये जो number है ये क्या हो गया एक ये जो 44 नंबर है वो क्या सबसे बड़ा है बाकी दोनों नंबर से फिर आप आगे चेक करते हो 44, 29, 66 चेक करते हो 29 से बड़ा है ये पर 66 से बड़ा नहीं है फिर आप 66 को compare करते हो कि क्या ये बाकी दोनों से बड़ा है बिल्कुल है इसलिए सबसे बड़ा कौन सा नंबर हो गया 66 पर अब मान लो कि मैं आपको number ये दिखाता ही नहीं है मैं बोलता हूँ तीन नंबर कोई भी तो उसका logic क्या बनेगा input A, B, C अब आपको number नहीं पता है A, B, C पता है आपको A में कुछ भी हो सकता है B में कुछ भी हो सकता है और C में कुछ भी हो सकता है तो क्या logic बनेगा कई students मुझे इसका logic दे चुके हैं पर जो students जिन्होंने अभी बिल्कुल शांत बैटे हैं मुझे उनसे भी जवाब चाहिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल coding लिखो मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि statement बताओ मैं ये पूछ रहा हूँ कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है ये आंसर बताने के लिए कि कैसे बता चलेगा आप चाहोगे न यही कि आप चेक करोगे कि क्या A B से बड़ा है अगर है तो मतलब A बड़ा है A और B में फिर आप A को किस से मैं चेक करोगे C से अब चेक करोगे क्या A C से बड़ा है अगर है तो आप कह सकते हो कि A सबसे बड़ा है तो मैं statement बनेगी If A is greater than B and A is greater than C then क्या-क्या and A is largest अभी सिर्फ A का हिसाब किताब किया है मैंने B और C का हिसाब किताब नहीं किया मैंने ठीक है end if step 4 मैं दलकुल simple तरीका बता रहा हूं इस समय आपको If A sorry B is greater than A and C is greater than A then print B is largest yes जैपरकाश अपन elsef भी यूस कर सकते हैं और अपन धीरे धीरे आगे बढ़ रहा हैं ठीक है ना अपन सब के साथ चलेंगे अपन को जल्दी नी भागना है इसी प्रोग्राम को मैं एक और तरीका भी बताऊंगा करने का step 5 अपना होगा if C is greater than A and C is greater than B दोनों अगर सच हैं then print C is largest और फिर step 6 क्या हुआ प्रतम ने लिखाए step 4 step 4 में बताऊ क्या अच्छा हाँ C greater than sorry sorry B greater than C thank you प्रतम नफ्रीट सर उपर वाले स्टेटमेंट में अल्रेडी चेक हो गया कौन से वाले स्टेटमेंट में अफ्री step number बताऊ अल्फराज ने ने स्टेटिव स्टेटमेंट अल्फराज अगर आप ध्यान दे रहे हो तो मैं आपको बता चुका हूँ मैं यह मान रहा हूँ कि मेरे पास जो स्टूडेंट है वो बिल्कुल बेगिनर है वो पन चल भी उसे साफसर है step 4 में b greater than a चेक करने की जरुद नहीं पड़ेगी क्या किया ना देखो step 4 में step 3 में क्या नफरी step 3 में क्या है मुझे बताऊ नवीन ने पुछा is it necessary to write end if नहीं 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 step खता होता है यह automatically end if हो जाता है मैं आपको बताया ना algorithm या pseudo code लिखने की कोई fixed rules नहीं है कोई fixed formatting भी नहीं है यह जो मैं implement कर रहा हूं यह अपनी तरफ से बता रहा हूं ताकि आप सब लोगों का algorithm लिखने का तरीका same रहे और वैसे भी आप देख सकते हो आप सब्सक्राइब करेंगे यहां पर बता रहें काफी देर से उसमें कंफ्यूजिंग हो जाएगा कि पहला एंड कब खतम हो रहा है दूसरा इफ कब शुरू हो रहा है एंड इफ काम में आप इसलिए अभी से एक अच्छी आदत डाल रहे है कि सो कि यह हो गया कि आपको algorithm समझ में आगी कि एक स्ट्री में अल्रेडी प्रूफ हो गया है कि बी क्रेटर था नफप्रीत मैंने else use नहीं किया है else if use नहीं किया है तो step 3 is totally different from step 4 अगर मैं this is only for I am answering नफप्रीत only अगर मैं else if ladder use करता तब मैं आपकी बात agree करता हूं यहां फिर अगर मैं nested if use करता तब भी मैं आपकी बात agree करता हूं अगर आपने इनको प्रॉपर्ली यूज किया है तो यू शूड नहीं होती हैं तो इस स्टेट्मेंट्स रॉपर्ली यूज किया है तो यूशुड कि यहां पर सारे steps execute हो रहे हैं that's why मुझे हर बार comparison करना पड़ेगा तो यह आपको समझ में आ गया चलो इसी program को algorithm को एक और तरह से करते हैं अभी इसमें कोई दिक्कत किसी को इस algorithm में सबको समझ में आ गया ऐसा कोई student जिसको दिक्कत हो सबको algorithm लिखने आनी चाहिए अर्शितर ने पूछा है अपर केस और केस्ट मैंटर्स नहीं यह तो क्या है इस अगेन समझिंग नट आइव ग्रेटेट कि जब अपन algorithm लिखेंगे न तो मैं कैसे इस words को variable से अलग करूँगा जैसे मान लो कि मैं एक variable लेना चाहता हूँ और वही variable as a word भी यूज करना चाहता हूँ तो मैं जो capital में लिखूँगा वो variable के लाएगा जो small में लिखूँगा वो word के लाएगा दिस इस माइ चोईस दिस टोटली अप टू यू अभी जैसे आपको clear पता चल रहा है जो मैंने capital में लिखा वो एक variable है अभी अगर इसको मैं छोटा कर दूँगा small caps में लिखूँगा तो दो मिनिट थड़ा आप confused होगे और अगर मैं पूरे words यूज कर लूँ तो और दिक्कत होगे इसलिए I am using capital letters as variables and small words as normal words यदुवीर सिंग बोलता है मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या नहीं समझ आ रहा यदुवीर तुझे बताओ भई simple तीन numbers के बीचे में अपन comparison कर रहे हैं कौन सा बड़ा है इसमें बताओ आपको कौन से step में problem आ रही है अपन discuss करते हैं और एक बार इस program को जिसको बिल्कुल भी समझ नहीं है अपने copy में बना के देख पता नहीं चल रहा क्या चल रहा है अब यार ये कौन सा question हुआ इसका क्या मतलब पता नहीं चल रहा मतलब क्या तुझे पता नहीं चल रहा है कि step 1 में अपन start कर रहे हैं क्या तुझे पता नहीं चल रहा है step 2 में अपन A और B और C तीन variables को input कर रहे हैं third step क्या तुम्हें पता नहीं चल रहा कि अपन third step में A को B से compare कर रहे हैं और A को C से compare कर रहे हैं ये बता चेक करने के लिए कि क्या A B से बड़ा है और A C से बड़ा है अगर ऐसा है तो A is largest step 4 में अपन यही काम B के लिए कर रहे है step 5 में यही काम अपन C के लिए कर रहे है और step 6 stop बताओ इसमें क्या step समझ नहीं है step number बताओ आगे समझ में है बहुत अच्छे इसको अपने हातों से एक बार लिखोगे न और भी समझ में आएगा इसी प्रोग्राम को अगर मुझे smallest में करना होता तो sign बदल जाते बस ठीक है इसी प्रोग्राम को बने एक और तरह से करते है आप मुझे बताना जो मैं यूज कर रहा हूँ प्रॉपर है कि नहीं है कि मुझे बताएगा इस लाइन का मतलब क्या है कि मतलब क्या है कि कि यह कह रहा है कि मैं मान के चल रहा हूँ कि A, B, C में से मैं अजियूम कर रहा हूँ कि A सबसे बढ़ा है और फिर इस A को मैं compare करते जाओंगा B, C से अगर मैं गलत साबित होता हूँ तो big में कौन सी value आ जाएगी जो बढ़ा variable ठीक है समझे आप क्या कहा मैंने यह आपको करना है अपने copy में मैंने कहा कि एक मैंने variable लिया है big और इसमें मैंने first value A को यह कह दिया आपने maths में पढ़ा होगा अवन contrary method यूज करते हैं contrary method में क्या होता है जो proof होता है, जो result होता है मैं कहता हूँ वैसा नहीं है और मुझे गलत साबित करता हूँ यहाँ पर भी अपन यही कर रहे है मैं मान के चल रहा हूँ कि A is the biggest अब मुझे गलत साबित करो तो आप क्या compare करोगे, big को B और C से compare करोगे अगर मैं गलत हूँ, तो जो बड़ा value है वो big के अंदर आ जाएगा यह algorithm आपको बनाने, ठीक है further, चलिए आगे move on करते है next अपन एक algorithm बनाने की कोशिश करते है this is something that you have to do जो अभी previous वाली algorithm है write an algorithm to check if a person can vote or not किता easy है यह step one, क्या होगा बिल्कुल सही अच्छा एक चीज मैं notice कर रहा हूँ, chat में only few students are responding मेरे पास 62 students है but मुझे लगता है कि अगर मैं chat को comparison करूँगा मेरे पास वही student है, जो की around 10 या 15 students ही respond कर रहे है बाकी क्या आप लोग phone चलाके बैठ गए हो कहीं और I don't understand step two क्या होगा मैं read करूँगा age step three step three पूरा sentence लिको if yes नवप्रीत ने सही लिका sentence है age is greater than equal to 18 का बंदा है वो भी दे सकता है विचारा वोट 18 then print inverted commas में you can vote else print you cannot vote ठीक है बहुरी अठाइस साल को अमरों को बूट दे सकते हैं गया 18 सही कर दिया step four खतम किता इजी है है ना चलिए इसको आगे मुवान करते हैं इसे ज़दा पुछ नी करेंगे अपन to check if a number is positive, negative और 0 अगला step अगला question राहुल step 3 समझना चाहते हैं ओकी राहुल एक बार देखो बाकि रिमेनिंग सुडेंट्स question question पर focus करो राहुल्स यह कह रहा है कि पहले step 2 में एज रीट किया step 3 में मैंने लिखा रहा है कि अगर age 18 से उपर या उसके बराबर है अना 18 या उपर उसके बराबर है तो print में लिख दिया है मैंने आप वोट कर सकते हैं नहीं तो नहीं तो का मतलब 18 से कम है उसकी उमर मैं capital N ले लिए number जिसको मैं input करा रहा हूं step 3 बताइए अब आप सवाल पर focus कीजिए सवाल कह रहा है मेरे पास अब तीन रास्ते हैं question की according to check if a number is positive, negative और 0 तो यहां तो number positive होगा या फिर number negative होगा या फिर वो zero होगा ऐसे मैं चाहता तो इस zero को हटा सकता था दो में fit कर देता पर वो दो आप easily कर सकते हैं अब मेरे पास तीन रास्ते हैं वही जैसे पहले अपने पास तीन numbers में से maximum find out करना था पर इस बात मैं आपको एक नया तरीका सिखाऊंगा वो है else if flat मतलब इसमें यह होता है कि मैं एक ही step के अंदर multiple if use करता हूँ कि अलग-अलग steps में नहीं जादतर यह else if ladder programming में use होता है समझें इस चीज को programming में use होता है पर हम इसको यहां भी use कर सकते हैं वैसे मैं आपको एक idea दूँ मतलब एक statement कहूंगा कि algorithm यह pseudo code होता है न वो programming से बिलकुल free होता है वो programming से बिलकुल free होता है तो कोशिश करनी यह चाहिए कि हम programming के elements उसमें कम से कम रखें यह algorithm आप general user के लिए बनाते हैं but still अपन तो programmers हैं देदेदे बन रहे हैं इसलिए अपन adjust कर सकते हैं और जो अपनी copy check करेगा वो भी adjust कर सकता है तो step 3 जैपरकाश ने almost answer देदिया है if n greater than 0 then yeah print n is positive ठीक है एक query मेरे पास आई है यतन ने पूरी query बिल्कुल सही लिख दी है पर यतन बुर रहा है कि less than grid done के symbols ही नहीं है यतन symbols तो हैं keyboard switch करना पड़ेगा बस आपको बट इसका मतलब यह नहीं कि आपका यह गलत है अगर आप step सही लिख दो तो आप यह पूरी statement भी allowed है ठीक है अब देखो step 4 पर वापिस से if लिखने की बज़ा है मैं लिख सकता हूं else if यह इसका मतलब है नहीं तो मतलब अगर यह सच नहीं है तो यह चेक करो if n is equal to 0 is equal to 0 then print n is 0 यह statement अपनी main line है यह कह रहा है कि यह इसी का alternate option है तीन रास्त है न अपने बास तो पहला option यह है दूसरा option यह है और तीसरा option अपने पास अगर बड़ा नहीं है 0 नहीं है तो बचा क्या आपने पास negative तो print n is negative आप notice करो कि सारा मैंने एक ही step में लिखा है step 4 इसी चीज़ को मैं step 3 एक बार फिर से लिख रहा हूं ऐसे भी लिख सकता हूं step 3 से if n is greater than 0 then print n is positive step 4 if n is less than 0 sorry n is equal to 0 then print n is 0 और step 5 होगा if n is less than 0 then अब नीचे जगह नहीं है इसलिए मैं यहीं लिख रहा हूं print n is negative अब ऐसे लिख सकते है आप तो step 3 से you can use either way जगह नहीं है इसलिए मैं यहीं लिखना हूं directly and you can use either 10 you can use either दोनों में फर्क क्या है फर्क यह है कि यहाँ पे step 3 ,4 ,5 सब चलेंगे जब कि यहाँ पे step 3 के अंदर तीनों स्टेट्मेंट्स में से एक ही स्टेट्मेंट्ट्स चलेंगगों ठीक है, प्रोग्रामिंग में step 3 यूज होता है ज्यादा step 4 दिखनी रहा है अब देखो color वगरा change नहीं होता क्या सबका ही color change हो गया है क्या फरक्ता है, do is much better यह आपका step 3-4 कुछ इस तरह से, आप दोनों में से कोई भी method यूज कर सकते कोई दिक्कत दोनों methods में बिल्कुल बस यह है कि else if में आपको end if लिखने की जरूरत नहीं है मैं यहां पर लिखना बूल गया हूँ, आप एक साथ final end if लिख सकते हैं I forgot जनरली मैं क्या है, एक ही तरीका बताता हूँ, क्योंकि फिर confusion होता है अब मुझे जैसे आप chat में कई students जो पूछ रहे हैं, जैसे आप से मुझे लग रहा है आप दोनों में confusion है येस, step 5 में end if जरूरी है, अगर आप next, दूसरे वाले segment में बात कर रहे है तो उपर वाले में step 3 में जो end if लिखा है, वो complete है हाँ, step 6 stop है, वो नीचे जगह नहीं है, नीचे दिखनी रहा है, इसलिए बने लिखा नहीं है but step 6 is stop, you can use any of the methods ठीक है, सब को समझ में आ गया okay, let me just clear this out अब आप लोगों के लिए एक चोटा सा टास्क है, कल एक अच्छी कासी चुटी है आपकी तो एक चोटा सा algorithm लिखने की कोशिश कीजेगा write an, तो यह keyboard तुमारा है न, algorithm to check if roots of an equation are real or imaginary and also print the roots real imaginary यहां फिर एक और भी तुदा, does not exist यह आपका पुश्च है आपको इसकी algorithm बनानी है और यह अगें तीन रास्ते अपने पास यहां तो roots real होगी, imaginary होगी इसमें equation input कराने की ज़रूरत नहीं है, जैसे आपकी equation होती है ax square plus bx plus c, तो यहां पर input आप क्या करा होगे a, b, c, इससे आप discriminant calculate करें और फिर अपने accordingly move करें खीक है, कोशिश करके इसको अपने laptop में या फिर अपने mobile में बनाना तक कि इसको आप copy paste करके मुझे यहां show कर सको जिसने पूरा बनाया नेक्स्ट क्लास में अपन लूप्स के बारे में पढ़ेंगे ओके, so with this, आज का सेशन अपन फिनिश करते हैं if you have any doubt regarding today's session you can ask और ये question जरूर करना जो मैंने दिया है homework के लिए 5 to 10 minutes लगेंगे but practice हो जाएगी, इसमें सारे content आजाएगे जिता भी अपनने algorithm में पढ़ा है वो सब आजाएगे so thank you, I will see you on Monday